Hello friends, welcome to LK ACADEMY. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे current affairs November second week के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है कि अभी रिसेंटली एक ऑर्गेनाइजेशन है स्टेटिस्ट करके, राइट, उसने अभी एक रिपोर्ट लॉन्च किया है। इस रिपोर्ट का नाम क्या है friends? The world's biggest employers, employers with the most personnel world wide, right, कि वर्ल्ड के बिगेस्ट एम्प्लॉयर्स कौन है और बिगेस्ट एम्प्लॉयर किसके रिस्पेक्ट में, कि कौन सी जगह पे दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, राइट। तो ये रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? स्टेटिस्ट के द्वारा, राइट। तो उसमें सबसे फर्स्ट नंबर पे कौन आया है? तो India's ministry of defence is the world's biggest employer with a 2.92 million people, right, which includes combined active service personnel, reservist and civilian staff. तो ये तीनों को मिला के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर कितने लोग काम कर रहे हैं? 2.92 मिलियन पीपल, जो दुनिया का सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है, right. Ministry of defence is followed by the US department of the defence. India का मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के बाद सेकंड नंबर पे कौन है? यूएस का डिपार्टमेंट ऑफ द डिफेंस, जिसके अंदर कितने लोग काम कर रहे हैं? 2.91 मिलियन पीपल लोग काम कर रहे हैं। और थर्ड नंबर पे कौन है? चाइना। चाइना की जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है वो 2.5 मिलियन पीपल उसके अंदर काम कर रहे हैं, लेकिन हालांकि उसमें सिविलियन लोग कितने लोग काम कर रहे हैं उसका डेटा नहीं है, राइट। तो according to the statist world का सबसे बिगेस्ट एम्प्लॉयर कौन है? Ministry of defence of India, 2.92 million people उसके अंदर काम कर रहे हैं, राइट। सेकंड नंबर पे है यूएस का डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, जिसमें 2.91 मिलियन पीपल काम कर रहे हैं। और थर्ड नंबर पे है चाइना का पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जिसमें 2.5 मिलियन लोग काम कर रहे हैं, बराबर ना। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर 2.92 मिलियन, यूएस का जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस है 2.91 मिलियन, थर्ड नंबर पे पीपल्स लिबरेशन आर्मी 2.55 मिलियन। उसके बाद वॉलमार्ट है, वॉलमार्ट के अंदर कितने लोग काम कर रहे हैं? 2.30 मिलियन। और उसके बाद अमेजोन, अमेजोन के अंदर कितने लोग काम कर रहे हैं? 1.61 मिलियन। तो अगर आपको कंपनी का बारे में नाम पूछा जाए तो कंपनी में सबसे ज़्यादा लोग कौन काम कर, कौन सी कंपनी में काम कर रहे हैं? तो, अ, वॉलमार्ट यूएस की कंपनी है। और सेकंड नंबर पे, अ, अमेजोन, राइट। तो अगर आपको ओवरऑल रैंकिंग पूछा जाए तो ministry of defence of the India, और अगर आपको कंपनी का नाम पूछा जाए जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं तो आएगा उसके अंदर क्या आएगा? वॉलमार्ट। ओके, ओके, अगर मैं एक इम्पोर्टेंट रिपोर्ट की बात करूँ जो सिपरी के द्वारा लॉन्च किया जाता है, सिपरी का फुल फॉर्म क्या है? Stockholm International Peace Research Institute. तो अगर मैं सिपरी के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात करूँ तो दुनिया के अंदर 5 largest spenders on the military 2021 के अंदर कौन बने हैं? यूएस, चाइना, इंडिया, यूके और रशिया, जो मिलिट्री के ऊपर सबसे ज़्यादा खर्चा करते हैं। दुनिया के अंदर 5 largest spender on the military 2021 के अंदर कौन बने हैं? यूएस, चाइना, थर्ड नंबर पे इंडिया, फोर्थ नंबर पे यूके और रशिया, राइट। तो ये कौन, ये किसने बताया था? Stockholm International Peace Research Institute, बराबर, सिपरी के द्वारा, बराबर ना। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा, राइट, कि भाई कौन सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयर्स को, अ, कौन सबसे ज़्यादा एम्प्लॉय को हायर करता है, कंपनी कौन सी है, और सिपरी के अकॉर्डिंग 5 सबसे ज़्यादा, अ, मिलिट्री स्पेंडर्स दुनिया के अंदर कौन है, बराबर। ये 3-4 डेटा आपको ध्यान में रखना है। ओके, चलो नेक्स्ट न्यूज़ करते हैं। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently ministry of rural development और वेदिस फाउंडेशन ने एमओयू साइन किया है to set up the effective governance systems under the Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission. अभी इस न्यूज़ को समझने से पहले आपको ये Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission क्या है उसके बारे में समझना होगा। ओके, तो पहले हम इसके बारे में समझते हैं। ओके, अगर मैं Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission की बात करूँ कि it is a flagship poverty relief programme of the central government and is aimed at creating the institutional platform for the rural poor, mainly for the women, enabling them to increase the household income through the sustainable livelihood enhancements. देखो, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंदर क्या किया जाता है कि जो पुअर फैमिली है उनकी हाउस होल्ड इनकम किस तरीके से इंक्रीज की जाए उसके ऊपर फोकस किया जाता है। तो मेनली ये स्कीम के अंदर में सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए जाते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर क्या किया जाता है कि जो इंडिविजुअल लोग पहले अपने लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे, अ, कुछ चीज़ें प्रोड्यूस करते थे, वो अभी एक साथ मिलके करेंगे। एक साथ मिलके करेंगे तो उनका प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगा, उनकी इनकम भी ज़्यादा आएगी, राइट। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए जाते हैं ताकि उनको एक प्लेटफॉर्म मिल सके, राइट। तो ये Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission वो कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा अनाउंस किया गया था? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट कौन है उसके मिनिस्टर? तो वही उसके मिनिस्टर गिरिराज सिंह, बराबर ना। ओके, और इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कितना पैसा अलोकेट किया गया है? 13,000 करोड़, इंपॉर्टेंट अमाउंट है 13,000 करोड़ रुपीस, बराबर ना। तो अभी ये एमओयू किसके बारे में हुआ है उसके बारे में बात करते हैं।
अगर मैं एमओयू की बात करूँ तो जैसे हमने बात की कि नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन जो मेनली फोकस किसके ऊपर करता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप को बनाने के लिए, राइट। तो ये नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है, वो स्टेट लेवल पे, स्टेट लेवल पे उसको क्या बोला जाता है, state rural livelihood mission, state rural livelihood mission. तो हर एक स्टेट वो अपने लेवल पे ये रूरल लाइवलीहुड मिशन किस तरीके से इम्प्लीमेंट कर रहा है उसका रिपोर्ट कौन तैयार करेगा, तो उसका रिपोर्ट तैयार करेगा ये वेदिस फाउंडेशन। वेदिस फाउंडेशन एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट एस्टेब्लिश करेगा कहाँ पे, तो rural livelihood division of ministry of rural development का जो ऑफिस है वहाँ पे। और उस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट के अंदर वो डेटा कलेक्ट करेगा कि हर एक स्टेट ये रूरल लाइवलीहुड मिशन किस तरीके से इम्प्लीमेंट कर रहा है, एक गवर्नेंस इंडेक्स तैयार करेगा और स्टेट्स के परफॉर्मेंस को इवोल्यूट करेगा। इसके लिए वेदिस फाउंडेशन ने ये, आ, आयुष, ये जो दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन है उसको बेहतर बनाने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के साथ पार्टनरशिप की है। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। ओके ओके हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि इंडिया ने अभी होस्ट किया है second BIMSTEC agriculture ministers meeting, और इसको चेयर किसके द्वारा किया गया है, तो हमारा जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा इस मीटिंग को चेयर किया गया है। तो इस मीटिंग के बारे में देखते हैं। तो अभी recently India hosted the second agriculture ministerial meeting of the Bay of Bengal initiative for the multi sectoral technical and economic cooperation. BIMSTEC का फुल फॉर्म क्या है, Bay of Bengal initiative for the multi sectoral technical and economic cooperation, ये बिम्स्टेक का फुल फॉर्म है। तो उसकी अभी एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई थी। इस ग्रुप के जो मेंबर कंट्रीज है उस मेंबर कंट्रीज़ की एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई थी सेकंड नंबर पे, और उसको होस्ट किसके द्वारा किया गया, इंडिया के द्वारा किया गया, राइट। तो आई थिंक आपको ये हेडिंग के अंदर पता चला होगा। और इंडिया के द्वारा होस्ट किया गया है और इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किसके द्वारा किया गया, तो यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर हमारे कौन है, नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा। ओके ओके अगर मैं इस मीटिंग के आउटकम के बारे में बात करूं तो इस मीटिंग के अंदर एक तो बहुत सारे डिस्कशंस हुए एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग, लेकिन एक कोऑपरेशन बनाया गया है बिम्स्टेक एग्रीकल्चर कोऑपरेशन। और ये कोऑपरेशन कितने साल तक काम करेगा बिम्स्टेक कंट्रीज़ के बीच में, पाँच साल तक, 2023, 24, 25, 26 और 27। 2023 से लेकर 2027 तक बिम्स्टेक एग्रीकल्चर कोऑपरेशन एस्टेब्लिश किया गया है, बराबर ना। तो एक मेन चीज़ है जो आपको याद रखनी है, उसका टाइम पीरियड याद रखना है।
अगर मैं बिम्स्टेक ये ग्रुप के बारे में बात करूँ कि इस रीजनल ऑर्गेनाइजेशन कब फाउंड किया गया था? 1997 के अंदर, और कहाँ पे? बैंकॉक डिक्लेरेशन, मतलब थाईलैंड के अंदर एक मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग के अंदर बिम्स्टेक का एस्टेब्लिशमेंट का अनाउंसमेंट किया गया था। इसको बोलते हैं बैंकॉक डिक्लेरेशन, क्योंकि थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक, बराबर ना। ये जब एस्टेब्लिश हुआ ये ग्रुप, तब उसके अंदर चार कंट्रीज थे, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका और थाईलैंड। और इस ग्रुप को क्या बोला जाता था? बिस्टेक, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, थाईलैंड और इकोनॉमिक कोऑपरेशन। शुरुआत में उसको बिस्टेक बोला जाता था 1997 के अंदर। फिर 1997 के अंदर ही, उसके 1997 एंड के अंदर ही, आ, ये ग्रुप के अंदर म्यांमार जुड़ा और इसका नाम क्या रखा गया? BIMSTEC, Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand economic cooperation. और फिर 2004 के अंदर उसके अंदर नेपाल और भूटान भी ज्वाइन हुए। 2004 के अंदर नेपाल और भूटान भी ज्वाइन हुए। टोटल सात कंट्रीज है अभी, बराबर ना, बिम्स्टेक के अंदर। उसमें से पांच साउथ एशियन कंट्री है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल एंड श्रीलंका, और दो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है, कौन कौन सी? म्यांमार एंड थाईलैंड, बराबर। तो अभी बिम्स्टेक के अंदर कितनी, अ, कंट्रीज है? सात। और उसकी अभी एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की मीटिंग कहाँ पे हुई? इंडिया के अंदर, बराबर ना। ओके, यहाँ पे इस स्लाइड के अंदर आपको जस्ट एक ही, अ, लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि यूएन के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा international year of the millet, जो बाजरी जो हम बोलते हैं, international year of the millet, वो कौन सा ईयर अनाउंस किया गया है? 2023। मतलब इस साल मिलेट्स का प्रो-, प्रमोशन, उसका प्रोडक्शन के ऊपर फोकस किया जाएगा, अ, ग्लोबल कंट्रीज़ के द्वारा, बराबर ना। और ये international year of the millets 2023 को सेलिब्रेट करने का प्रपोजल यूएन के पास किसने रखा था? तो इंडिया ने रखा था। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बराबर ना। तो UN designated the year 2023 as the international year of the millet in the proposal of the government of India, बराबर ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के बारे में अच्छे समझ में आया होगा कि भाई बिम्स्टेक कंट्रीज़ के अंदर कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं, बराबर ना, कौन सी सात कंट्रीज़ हैं। उसके अलावा, अ, ये एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की मीटिंग कहाँ पे हुई, किसने होस्ट किया, बराबर ना। और international year of the millet 2023, a, celebrate करते हैं, यूएन के द्वारा सेलिब्रेट किया गया है, बराबर, लेकिन प्रपोजल किसका था? इंडिया का था। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे समझ में आया होगा फ्रेंड्स। चलो नेक्स्ट न्यूज़ करते हैं। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently food and agriculture organisation ने एक रिपोर्ट तैयार किया है और रिपोर्ट का नाम क्या है? Food outlook, food outlook, right. और ये कौन सा एडिशन है? नवंबर 2022 का एडिशन है। और इस रिपोर्ट के अंदर एक कंसर्न बताया गया है इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, कि भाई ग्लोबली फूड इंपोर्ट बिल वो कहाँ तक पहुँच गया है? टू ट्रिलियन डॉलर इतना पहुँच गया है। अभी इस रिपोर्ट के अंदर एक्चुअली आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही कम चीज़ है, लेकिन ये रिपोर्ट आपको कोई भी डिस्क्रिप्टिव राइटिंग लिखना है उसके अंदर डेटा लिखने में काम में आ सकता है।
कि अभी recently Food and Agriculture Organization of the UN has publish a report. उस रिपोर्ट का टाइटल क्या है? फूड आउटलुक। तो फूड आउटलुक ये रिपोर्ट कौन लॉन्च करता है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, एक यूएन की संस्था है, राइट। तो उसने अभी एक रिपोर्ट लॉन्च किया है, किसके ऊपर? तो ग्लोबल फूड मार्केट के ऊपर, ग्लोबल फूड मार्केट के ऊपर। और ये रिपोर्ट क्या प्रोजेक्ट करता है कि भाई there is a increase in the world food import bill. Food का जो इंपोर्ट बिल है ना उसके अंदर इंक्रीमेंट हुआ है और वो कहाँ तक पहुँच गया है, एस्टिमेट किया जा रहा है 1.94 ट्रिलियन डॉलर तक पहुँच गया, मतलब अप्रोक्सीमेटली 2 ट्रिलियन डॉलर पहुँच गया है 2022 के अंदर, बराबर ना। इसका मतलब क्या हुआ कि जो इकोनॉमिकली वीकर कंट्रीज़ है उसको कम फूड परचेस करने के लिए ज़्यादा पैसा पर, अ, देना पड़ रहा है।
नो कंट्री मतलब
फॉर एग्जांपल 100 के जी फूड को परचेस करने के लिए पहले 50 रुपया दे रही थी फॉर एग्जांपल, अभी वही कंट्री को 100 के जी फूड को परचेस करने के लिए 60 रुपया देना पड़ रहा है, बराबर ना। लेकिन अगर आपको क्वांटिटी सेम रखनी है तो आपको कम क्वांटिटी के लिए ज़्यादा पैसा प्रोवाइड करना पड़ेगा, ऐसा ही हो ना, राइट। तो मतलब ये तो जो इकोनॉमिकली वीकर कंट्रीज़ है, बराबर ना, तो वो तो सेम पैसे के अंदर, सेम पैसे के अंदर कम क्वांटिटी में फूड को परचेस करेगी, तो ये तो फूड इनसिक्योरिटी को प्रमोट कर रही है, राइट। तो जो हमारा इंपोर्ट बिल जो बढ़ रहा है, बराबर ना, सेम क्वांटिटी के ऊपर, मतलब ये किसको प्रमोट कर रहा है, फूड इनसिक्योरिटी के ऊपर। इसके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है, ऐसा ये रिपोर्ट बोल रहा है फूड आउटलुक, बराबर ना। किसके द्वारा लॉन्च किया जाता है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? रोम, इटली के अंदर। बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, रिपोर्ट का नाम है और रिपो-, अ, संस्था भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बराबर ना। ओके, तो ये, ये जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का जो फूड इंपोर्ट बिल है वो किसको कवर करता है? तो wide range of the items को कवर करता है, from the fruits and vegetables to the sea food, cocoa, tea, spices as well as the beverages and staples like the grains and meat. ये सभी चीज़ों को यहाँ पे कवर किया गया है, बराबर ना। ओके, ओके, हमारे नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने अमेंड किया है आधार रूल्स के अंदर। क्या अमेंडमेंट किया है कि supporting documents must be updated at least, at least once in the 10 years. अभी इस न्यूज़ के बारे में समझते हैं कि गवर्नमेंट ने आधार रूल्स के अंदर क्या अमेंडमेंट किया है। गवर्नमेंट ने बोला है कि जब आपने आधार कार्ड जब बनवाया था, आधार कार्ड जब बनवाया था तब जो डॉक्यूमेंट सबमिट किए थे वो डॉक्यूमेंट्स को आपको हर 10 साल के अंदर एटलीस्ट एक बार अपडेट करना पड़ेगा, एटलीस्ट एक बार अपडेट करना पड़ेगा, राइट। और आप कहाँ से अपडेट कर सकते हो, तो उसके लिए आपको पता होगा फ्रेंड्स कि आधार कार्ड को एनरोलमेंट, ये आधार कार्ड का इश्यूएंस कौन करता है, Unique identification authority of India ये संस्था करती है। और इस संस्था के द्वारा एक आधार पोर्टल बनाया गया है, माई आधार पोर्टल। और इस पोर्टल के ऊपर अभी अपडेट डॉक्यूमेंट का एक नया फीचर बनाया गया है। तो इस अपडेट डॉक्यूमेंट के ऊपर जाके आप अपने ये डॉक्यूमेंट्स को, सपोर्टेड डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कर सकते हो। आपको 10 साल के अंदर मिनिमम एक बार अपडेट करना ज़रूरी है, बराबर ना, राइट, ओके। और आधार कार्ड का जो सभी डेटा है वो कहाँ पे स्टोर होता है? Central identities data repository, central identities data repository, बराबर ना, इस सी I D R के अंदर ये स्टोर होता है, राइट। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा। और ये संस्था बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंटली एक अवार्ड उसको दिया गया है कि जो गवर्नमेंट की जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस है उसके अंदर सबसे ज़्यादा ग्रीवियंस रिड्रेस करने वाली, मतलब जो ग्रीवियंस जो कंप्लेंट्स आती है उसको सॉल्व करने वाली संस्था का अवार्ड अभी किसको दिया गया? Unique identification authority of India. और उसका एक माई आधार पोर्टल है, वहाँ पे अभी अपडेट डॉक्यूमेंट का एक नया फीचर ऐड किया गया है। वहाँ पे आपको जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट किए थे वो 10 साल के अंदर मिनिमम एक बार अपडेट करना पड़ेगा, राइट, ओके। और आधार कार्ड का डेटा कहाँ पे स्टोर होता है? Central in identities data repository के अंदर, ओके। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है कि अभी recently DigiLocker users can now digitally store the health records and link them with the Ayushman Bharat health account number. अभी उसके बारे में बात करते हैं। देखो फ्रेंड्स, आपने एक मिशन के बारे में सुना होगा, Ayushman Bharat digital mission. Ayushman Bharat digital mission, इस मिशन के अंदर क्या करना है कि जो अभी आप हेल्थ रिकॉर्ड्स जो आप फिजिकली स्टोर करते हो, अपनी फाइल्स बनाते हो कि जो आपकी पास्ट हेल्थ हिस्ट्री है, जो आपके रिपोर्ट्स है, जो आपके प्रिस्क्रिप्शंस है, वो आप एक फाइल के अंदर स्टोर करते हो, वही जब सब चीज़ें आपको अभी डिजिटली होल्ड करना है। और यही नहीं कि आपका हेल्थ रिकॉर्ड ऐसा नहीं कि आपके पास ही होगा, वो आप, आपका हेल्थ रिकॉर्ड डिजिटली डॉक्टर्स भी अवेल कर पाएंगे। इसके लिए Ayushman Bharat digital mission launch किया गया है, बराबर ना। और ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के अंदर आपको सबसे पहले तो क्या करना है, Ayushman Bharat health account number ये आप क्रिएट करना है। जैसे आपका बैंक के अंदर अकाउंट नंबर होता है ना, उसी तरीके से ये हेल्थ रिकॉर्ड को डिजिटली स्टोर करने के लिए आपका एक अकाउंट होना चाहिए। उसका क्या बोला गया है, Ayushman Bharat health account number. और ये Ayushman Bharat health account number ये आप कहाँ कहाँ से क्रिएट कर सकते थे अभी तक, तो आप कोई भी जो रजिस्टर्ड हॉस्पिटल है, जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के अंडर में जितनी भी रजिस्टर्ड हॉस्पिटल है, आप वहाँ पे जाके आप करवा सकते हो। कोई भी लैब जो इसके अंदर रजिस्टर्ड है या आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ, आप वहाँ पे जाके करवा, ये क्रिएट करवा सकते हो। और इसके लिए गवर्नमेंट ने एक एप्लीकेशन भी बनाई है Ayushman Bharat health account number की, आप वो एप्लीकेशन के थ्रू भी करवा, कर सकते हो। और ये डिजी लॉकर के माध्यम से भी क्योंकि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ने डिजी लॉकर के साथ पार्टनरशिप की थी और ये पार्टनरशिप के फर्स्ट पार्ट के अंदर डिजी लॉकर के माध्यम से भी आप Ayushman Bharat health account number create कर सकते हो, राइट। तो ये कुछ वे है कि जहाँ से आप Ayushman Bharat health account number create कर सकते हो। अभी आपका एक बार हेल्थ अकाउंट नंबर बन गया तो फॉर एग्जांपल आप, अ, कोई डॉक्टर को, अ, अपनी हेल्थ चेकअप करने के लिए, अ, गए, बराबर ना, तो अगर आप उस डॉक्टर को आपका ये Ayushman Bharat health account number दे दोगे तो उसके अंदर वो डॉक्टर वो अपने पोर्टल पे डालेगा, तो वो जैसे ही आपका ये अकाउंट नंबर डालेगा, आपके जितने भी पास्ट हिस्ट्री जो हेल्थ रिकॉर्ड्स की है जो आपने वहाँ पे अपलोड की है, बराबर, वो सभी वो डॉक्टर को पता चल जाएगा, राइट। तो आपको यहाँ पे कब कोई भी फिजिकल हेल्थ रिकॉर्ड अपने साथ रखने, रखने की ज़रूरत नहीं है, राइट। ओके, तो अभी ये, ये जो अभी तक डिजी लॉकर के माध्यम से क्या होता था, Ayushman Bharat health account number ही क्रिएट होता था, लेकिन जो ये हेल्थ रिकॉर्ड्स है, हेल्थ रिकॉर्ड्स वो स्टोर नहीं होते थे, हेल्थ रिकॉर्ड्स वो स्टोर नहीं होते थे, बराबर। तो अभी डिजी लॉकर के जो यूज़र्स हैं वो Ayushman Bharat health account number के अंदर उतने जितने भी, अ, हेल्थ रिकॉर्ड्स है वो अभी डिजी लॉकर्स के अंदर स्टोर हो पाएंगे। इसके लिए, अ, उसने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ पार्टनरशिप की है। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा, बराबर ना, राइट। यहाँ पे मैंने लिखा है कि डिजी लॉकर ने पहले भी पार्टनरशिप की थी, लेकिन वहाँ पे जस्ट लेवल वन का इंटीग्रेशन हुआ था। उसके, उसके अंदर क्या किया गया था कि just Ayushman Bharat health account number का क्रिएशन किया गया था, लेकिन ये लेवल टू के अंदर ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं like vaccination records, doctor prescription, lab test, hospital discharge summary, ये सभी चीज़ अभी आप डिजी लॉकर के माध्यम से अवेल कर पाओगे, क्योंकि जैसे ही आपके हेल्थ अकाउंट नंबर में वो स्टोर होगा वही सेम उसी, उसी टाइम वो आपके डिजी लॉकर के अंदर भी आप देख सकते हो, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है कि अभी रिसेंटली हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, अ, जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने अभी विजिट किया है। उनकी ये पहली फॉरेन विजिट है। कहाँ पे विजिट किया है? कैम्बोडिया के अंदर, राइट। तो इस विजिट के बारे में बात करते हैं। तो ये कैम्बोडिया के अंदर उन्होंने विजिट क्यों किया है? क्योंकि वो दो मीटिंग्स को वहाँ पे अ, अ, अटेंड करने के लिए गए हैं। एक तो है association of the South East Asian nation, Asian India meeting, ये कौन से नंबर की थी? नाइनटीन्थ नंबर की। देखो नाइनटीन्थ नंबर की एशियन इंडिया, नाइनटीन नंबर की एशियन इंडिया मीटिंग्स ये अटेंड करने के लिए गए। और सेवनटीन्थ नंबर की ईस्ट एशिया समिट, East Asia summit, ये दो मीटिंग्स को वो अटेम्प्ट करने के लिए गए हैं। कहाँ पे? कैम्बोडिया के अंदर, बराबर ना। ओके, तो association of South East Asian nation, बराबर ना। एशियन का फुल फॉर्म क्या है? Association of the South East Asian nation, Asian India. तो देखो ये मीटिंग के अंदर है ना एशियन और इंडिया, एशियन के अंदर दस कंट्रीज़ है, दस कंट्रीज़ हैं। तो ये एशियन की दस कंट्रीज़ और इंडिया, एक ग्यारह कंट्री के बीच में मीटिंग होती है। और इसके अंदर एक तो एशियन कंट्रीज़ होती है, दस एशियन कंट्रीज़ होती है और आठ डायलॉग पार्टनर्स होते हैं। डायलॉग पार्टनर्स में ये भी मैंने पीडीएफ में आपको दिया है, आठ डायलॉग पार्टनर्स और दस एशियन कंट्रीज़। तो यहाँ पे टोटल अट्ठारह कंट्रीज़ के बीच में मीटिंग होती है ईस्ट एशिया समिट के अंदर, और यहाँ पे ग्यारह कंट्रीज़ के बीच में, एशियन कंट्रीज़ दस और एक इंडिया के, बराबर ना। तो ये नाइनटीन नंबर की एशियन इंडिया मीटिंग्स थी और सेवनटीन नंबर की ईस्ट एशिया समिट मीटिंग थी, बराबर ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये दो मीटिंग्स को अटेम्प्ट करने के लिए वो कहाँ पे गए? कैम्बोडिया। ओके, ओके, अभी ये मीटिंग हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इस साल अगर हम अगर मैं एशियन इंडिया मीटिंग्स की बात करूँ, एशियन इंडिया मीटिंग कौन से नंबर की? नाइनटीन्थ नंबर की। तो ये मीटिंग हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इस साल 2022 के अंदर एशियन और इंडिया के फ्रेंडशिप के कितने साल कंप्लीट हुए हैं? थर्टी ईयर्स। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, और इस मीटिंग के दौरान दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट किए गए हैं। तो एशियन कंट्रीज़ के, ये जो एशियन कंट्रीज़ है, जो दस एशियन कंट्रीज़, बराबर ना, तो वहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट्स वो इंडिया के अंदर स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर आते हैं, बराबर ना। तो यहाँ पे अभी तक ये एशियन कंट्रीज़ से Indian council for the culture relation के ये जो इंस्टीट्यूट है हमारा, वहाँ से स्कॉलरशिप के माध्यम से कितने लोग आते थे? पहले ये एशियन कंट्रीज से थर्टी, लेकिन अभी कितने कर दिए हैं? पचास का अप्रूवमेंट कर दिया है, बराबर ना। उसके अलावा Indian technical and economic cooperation programme के अंडर में अभी तक दो सौ लोग आते थे, बराबर ना, राइट। अभी कितने लोग आएंगे? टू फिफ्टी आएंगे। तो ये एशियन इंडिया की जो मीटिंग हुई, बराबर, उसके अंदर ये अनाउंसमेंट किया गया है, बराबर ना। ओके, उसके अलावा इंडिया ने भी कंट्रीब्यूट किया है फाइव मिलियन डॉलर कहाँ पे? Asian India science and technology fund के अंदर, राइट। अभी ये Asian India science and technology fund ये एक्चुअली दो हज़ार आठ के अंदर बनाया गया था।
2008 के अंदर बनाया गया था। किसके द्वारा? तो ministry of external affairs and department science and technology के द्वारा। हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स और डिपार्टमेंट साइंस एंड टेक्नोलॉजी के द्वारा 2008 के अंदर Asian India science and technology development fund बनाया गया था। शुरुआत में उसके अंदर कितना पैसा डाला गया था? वन मिलियन डॉलर, लेकिन उसके बाद 2015 के अंदर, अ, फाइव मिलियन डॉलर डाले गए थे और अभी ये फाइव एडिशनल मिलियन डॉलर डालने की बात चल रही है, बराबर ना। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो ये एशियन इंडिया मीटिंग का अंदर आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है? तो पहली बात तो कि एशियन इंडिया के जो फ्रेंडशिप, अ, ईयर कितने साल कंप्लीट हुए? 30 साल कंप्लीट हुए। Association of South East Asian nation के अंदर कितनी कंट्रीज है? 10 कंट्रीज है, बराबर ना। उसके अलावा, अ, यहाँ पे अगर बात करूँ कि जो Indian council of the culture relation के अंदर में जो स्कॉलरशिप के प्रो-, अ, प्रोग्राम के अंदर में कैम्बोडिया से अभी तक कितने लोग आते थे? 30, अभी कितने आ पाएँगे? 50। और Indian technical and economic cooperation जो प्रोग्राम है उसके अंदर अभी कैम्बोडिया से पहले 200 लोग आ पाते थे, अभी 250 लोग आ पाएँगे, राइट। और उसके अलावा, अ, Asian, uh, India science and technology development fund वो डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा अनाउंस किया गया था 2008 के अंदर। स्टार्टिंग में कितना पैसा डाला गया था? वन मिलियन डॉलर। उसके बाद 2015 के अंदर फाइव मिलियन डॉलर डाले गए और अभी उसके अंदर five additional five million dollar डालने की बात चल रही है, बराबर ना। ओके, अगर मैं सेवेंटीथ ईस्ट एशिया समिट के बारे में बात करूँ और ये भी कहाँ पे हुआ था? कैम्बोडिया के अंदर, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो ये ईस्ट एशिया समिट के अंदर कौन पार्टिसिपेट करता है? तो 10 एशियन मेंबर कंट्रीज पार्टिसिपेट करती, पार्टिसिपेट करती है और 8 डायलॉग पार्टनर्स पार्टिसिपेट करते हैं, बराबर ना। तो 10 एशियन मेंबर कंट्रीज कौन कौन सी है? तो Brunei, Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Philippines and Vietnam. ये 10 एशियन मेंबर स्टेट्स हैं। उसके अलावा 8 डायलॉग पार्टनर्स कौन है? तो India, China, Japan, Republic of Korea, Australia, New Zealand and US and Russia. तो ये 18 कंट्रीज मिलके ये ईस्ट एशिया समिट के अंदर पार्टिसिपेट करती है, बराबर ना। 10 एशियन कंट्रीज और 8 डायलॉग पार्टनर्स, बराबर ना। और ये ईस्ट एशिया समिट के अंदर एक्चुअली ये समिट क्यों होता है? तो कि भाई strategic discussion in the Indo Pacific region, ये मोस्टली ये सभी कंट्रीज है ना वो इंडो पैसिफिक रीजन की है। तो ये इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर कैसी स्ट्रेटेजी हमारी होनी चाहिए इसके लिए मीटिंग होती है, बराबर ना, राइट। पर इस स्लाइड के अंदर हमारे लिए एक लाइन इंपॉर्टेंट है कि भाई ये जो अंकोर वाट टेम्पल है, आप इसको कैसे प्रोनाउंस करोगे? एंकोर वैट टेम्पल, कहाँ पे? कैम्बोडिया के अंदर। वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है which is designated by the UNESCO. और ये जो ये एंकोर वाट टेम्पल है वो किसके द्वारा बनाया गया है? इंडिया के द्वारा बनाया गया है। 1986 से 1993 के अंदर 4 मिलियन डॉलर का, अ, इन्वेस्टमेंट करके इंडिया के द्वारा ये टेम्पल बनाया गया है और उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया गया है यूनेस्को के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ का टेम्पल है? कैम्बोडिया का, बराबर ना। ओके, और एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि पहली बार एशियन इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2022 का उद्घाटन किया गया, राइट। अभी एशियन इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल क्यों अनाउंस किया गया? क्योंकि मैंने आपको जैसे बताया कि एशियन और इंडिया के अभी 30 साल पार्टनरशिप के कंप्लीट हुए और उसी इवेंट के ऊपर एशियन इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल का कमेमोरेशन किया गया है, बराबर ना। ये एशियन इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल के अंदर पिच बैटल होगी। पिच बैटल, बैटल तो पता है कि जंग होगी किसके बीच में, स्टार्टअप्स के बीच में, और जो भी मतलब एक कंपटीशन होगी और जो भी स्टार्टअप जीतेगा उसको कितना प्राइस मनी दिया जाएगा, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर, बराबर ना। तो इतना प्राइस मनी दिया जाएगा। और ये जो फेस्टिवल है किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है, तो Asian committee on the science technology and innovation in partnership with the Indian department Indian department of science and technology, Indonesian national research and innovation agency and I I I I T Kanpur startup incubation and innovation centre, बराबर ना। तो ये सभी ऑर्गेनाइजेशन साथ में मिलके ये एशियन इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल का अनाउंसमेंट किया है। जो भी स्टार्टअप जीतेगा बराबर उसको सात हज़ार पाँच सौ डॉलर का इनाम मिलेगा, राइट। और ये जो कंपटीशन होगी उसका नाम क्या है, पिच बैटल, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली इंडियन बैंक एसोसिएशन का अभी एक ईज रिफॉर्म इंडेक्स आया है। कौन से क्वार्टर का? Quarter one of the financial year 2023, बराबर ना। इस क्वार्टर का ईज रिफॉर्म इंडेक्स अभी अनाउंस किया गया है, किसके द्वारा? इंडियन बैंक एसोसिएशन के द्वारा, बराबर ना। तो इसके बारे में बात करते हैं। तो according to the Indian bank association report, उसका रिपोर्ट का नाम क्या है, ease reforms index for the first quarter of the financial year 2023, ये अभी अनाउंस किया गया है। और उसके according S B I was adjudged as the best bank in adopting the reforms prescribed for the public sector banks. Indian bank association के द्वारा पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए कुछ रिफॉर्म्स प्रिस्क्राइब किए गए थे और उस रिफॉर्म्स को एडॉप्ट करने में सबसे फर्स्ट नंबर पे कौन आया है, एस बी आई। और ये कौन से रिफॉर्म इंडेक्स के अंदर बनाया बताया गया है, ईज रिफॉर्म्स इंडेक्स, बराबर ना। ईज का फुल फॉर्म क्या है, enhance access and surveillance excellence, बराबर ना। नहीं, ईज रिफॉर्म्स को एडॉप्ट करने में सबसे बेस्ट बैंक कौन सी बनी है, एस बी आई। सेकंड नंबर पे कौन सा है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, और थर्ड नंबर पे है बैंक ऑफ बड़ौदा, बराबर ना। तो इस रिफॉर्म्स टोटली बारह पब्लिक सेक्टर बैंक्स को ये दिए गए थे और सबसे अच्छा परफॉर्मेंस, सबसे अच्छी तरीके से उसको एडॉप्ट किसके किसने किया है, एस बी आई ने किया है, बराबर ना।
अगर मैं ये असेसमेंट के बेसिक्स की बात करूँ तो पाँच पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पे बैंकों को इवोल्यूट किया गया है कि भाई ये इस रिफॉर्म्स के अंदर कौन-कौन सा सेक्टर के अंदर आपको रिफॉर्म्स करने थे। तो digitally enable customer offerings, customer को आपको मैक्सिमम चीज़ें डिजिटली ऑफर करनी थी। Big data and analytics, modern technology capabilities, collaborative banking और एम्प्लॉय डेवलपमेंट एंड गवर्नेंस, ये पाँच अलग-अलग डोमेन्स के अंदर बैंकों ने कि, किस तरीके से रिफॉर्म्स किए हैं, ये इस रिफॉर्म्स के अकॉर्डिंग उसके अनुसार उनको रैंकिंग प्रोवाइड की गई है, बराबर ना। तो आप इस टेबल के अंदर देख सकते हो कि ओवरऑल रैंकिंग के अंदर तो एस बी आई टॉप पे है, सेकंड नंबर पे Union Bank of India, third number पे बैंक ऑफ बड़ौदा, फोर्थ नंबर पे पंजाब नेशनल बैंक और फिफ्थ नंबर पे केनरा बैंक है, राइट। लेकिन अगर मैं कैटेगरी वाइज पूछूँ तो category wise digitally enable customer offerings के अंदर एस बी आई टॉप पे है, बिग डेटा एनालिटिक्स के अंदर केनरा बैंक टॉप पे है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी कैपेबिलिटीज़ के अंदर U P, U B I, Union Bank of India, collaborative banking के अंदर यूको बैंक और एम्प्लॉय डेवलपमेंट एंड गवर्नेंस के अंदर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया दो जगह पे टॉप, टॉप पे है, लेकिन एस बी आई क्यों ओवरऑल टॉप पे है? क्योंकि उसका आप देखो सभी जगह पे टॉप थ्री के अंदर नाम है, सभी कॉलम के अंदर टॉप थ्री के अंदर एस बी आई का नाम है, इसके लिए वो ओवरऑल रैंकिंग के अंदर फर्स्ट नंबर पे है, बराबर ना। तो अगर मैं ये ईज़ के बारे में बात करूँ कि it is an initiative by the department of the financial services, जो कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में है, ministry of finance, as a part of the public sector bank reforms agenda and is currently under its fifth iteration. मतलब ये ईज 5.0 है, common reforms agenda which focus on enhance digital experience, integrated and inclusive banking. ये जो ईज 5.0 के अंदर जो रिफॉर्म्स है वो किसके ऊपर फोकस कर रहे हैं, enhance digital experience, integrated and inclusive banking के ऊपर, बराबर ना। तो पब्लिक सेक्टर बैंक के रिफॉर्म्स के लिए ये ईज लॉन्च किया गया था, बराबर ना। और किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, कोई किसका इनिशिएटिव है, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस का, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में काम करता है, बराबर ना। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एन पी सी आई ने इनेबल किया है electricity bill payments on the 123 pay for the feature phone users. अभी देखो, आपको सबसे पहले तो इसके बारे में पता होना चाहिए 123 पे के बारे में। तो अगर आपको पता हो तो national payment corporation of India, जो इंडिया के अंदर जितनी भी डिजिटल बैंकिंग के लिए जितनी भी सुविधा है एक्सेप्ट आरटीजीएस और एनईएफटी, उसके अलावा जितनी भी सुविधा है हमारे पास like, uh, UPI, IMPS, Bharat bill payment system, ये सभी किसी की देन है? National payment corporation of India की। और उसने इसी साल 123 पे एक एप्लीकेशन है उसका भी अनाउंसमेंट किया था, उसका भी डेवलपमेंट किया था। ये 123 पे क्या है फ्रेंड्स? ये 123 पे एक एप्लीकेशन है जिस एप्लीकेशन के माध्यम से आप फीचर फ़ोन का यूज़ करके, फीचर फ़ोन मतलब जो कीपैड वाले जो छोटे फ़ोन है, बराबर ना, आप उसके माध्यम से डिजिटल ट्रांजेक्शन कर सकते हो without the use of the internet, right. तो इस चार तरीके से आप ये 123 पे के ऊपर से आप डिजिटल ट्रांजेक्शन कर सकते हो। कौन से चार तरीके से? तो ये चार तरीके से। सबसे पहला तरीका है इंटरेक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स नंबर। अभी ये क्या है कि फॉर एग्जांपल जब भी आप कोई शॉप के ऊपर जब, अ, क्यू आर कोड स्कैन करते हो तो क्यू आर कोड के ऊपर एक स्कैनर हो, मतलब एक, अ, कोड होता है और नीचे है ना एक नंबर लिखा होता है। जैसे ही आप 123 पे डाउनलोड करोगे फीचर फ़ोन के अंदर, बराबर ना, तो उसके अंदर आप फॉर एग्जांपल ऐसा लिखा होगा कि फास्टैग का recharge, for example gas bill, बराबर ना। तो ऐसे कुछ फीचर्स वो एप्लीकेशन के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट होंगे जो आप इजीली पे कर पाओगे without the use of the internet, बराबर। जैसे आपको यहाँ पे यूपीआई नंबर डालना है और आपका पिन नंबर डालना है, सिंपल, बराबर ना, राइट। तीसरा है miss call based approach. Miss call based approach के अंदर क्या है कि फॉर एग्जांपल आपको कोई दूसरे पर्सन को पैसा ट्रांसफर करना है तो आप उसके नंबर के ऊपर मिस कॉल मारिए, ये U P I one two three पे एप्लीकेशन के ऊपर जाके, या जैसे आप मिस कॉल मारेंगे, बराबर ना, वो उस फ़ोन, अ, उसका फ़ोन नंबर, उसका अकाउंट नंबर आपसे लिंक हो जाएगा और फिर आप, अ, without the use of the internet आप पैसा ट्रांसफ़र कर पाओगे, अ, राइट, फीचर फ़ोन के माध्यम से, बराबर ना। और उसके अलावा ये लास्ट है प्रॉक्सिमिटी साउंड बेस्ड, अ, सिस्टम, बराबर ना, कि आप, आप अभी फॉर एग्जांपल आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आप पॉइंट, अ, पेट्रोल पंप पे जाते हो और वो पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस होता है जहाँ पे आप अपना डेबिट कार्ड वगैरह स्वाइप करवाते हो, लेकिन अगर आपको स्वाइप नहीं करवाना है तो आप स्कैन भी कर सकते हो, राइट। तो आपके पास, अ, टेक्नोलॉजी एंड्रॉयड के अंदर इसके लिए आप स्कैन करके पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हो, लेकिन फीचर फ़ोन के अंदर इस, ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं होगी। कैमरा होगा लेकिन टेक्नोलॉजी नहीं होगी ऐसी, क्योंकि अगर ऐसी टेक्नोलॉजी अगर उसके अंदर डाली जाएगी तो फ़ोन महँगा हो जाएगा, राइट। तो इसके लिए क्या होता है कि हर एक पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस के उप-, अंदर है ना, अ, अगर फॉर एग्जांपल आपको फीचर फ़ोन से पैसा ट्रांसफ़र करना है तो वो पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस के अंदर एक साउंड सिस्टम फिट किया गया है। जैसे वो साउंड सिस्टम वो बजेगा वो फ़ोन आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा, वो पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाएगा और फिर वो पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बराबर ना। तो जैसे वो हम स्कैन करते हैं, यहाँ पे स्कैन नहीं करना है, वो जस्ट वो साउंड को आप, अ, वो फीचर फ़ोन के द्वारा, अ, डिटेक्ट करना है, बस सिंपल, बराबर ना। तो ये 123 पे एप्लीकेशन आरबीआई के द्वारा लॉन्च की गई थी, जिसको किसके द्वारा डेवलप किया गया है, एनपीसीआई के द्वारा। और अभी रिसेंट न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि अभी एनपीसीआई ने अनाउंस किया है कि अभी आप 123 पे का यूज़ करके फीचर फ़ोन के माध्यम से इलेक्ट्रिसिटी बिल को भी पे कर पाओगे, इलेक्ट्रिसिटी बिल को भी पे कर पाओगे। बस इतनी रिसेंट न्यूज़ है, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently ICC men's T twenty world cup 2022 हुआ था, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया के अंदर। कौन सा एडिशन था फ्रेंड्स ये? एट्थ एडिशन था। उसको किसने जीता? इंग्लैंड ने जीता। किसको हराया था फाइनल के अंदर? पाकिस्तान को। उसके बारे में बात करते हैं कि England men's cricket team which is lead by the Jos Buttler crowned as the champions of the eighth International Cricket Council men's T twenty World Cup. किसको हराया इंग्लैंड ने फाइनल के अंदर? पाकिस्तान को हराया। और पाकिस्तान के कैप्टन कौन थे? Babar Azam, right. With this win England won its second ICC men's T twenty international world cup title, बराबर ना। तो दूसरी बार भी, अ, इंग्लैंड ने, अ, ये ICC T twenty world cup जीता, बराबर ना। और ये टूर्नामेंट कहाँ पे हुआ था? ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो पहले तो आपको इतनी चीज़ें याद रखनी है, ओके। उसके अलावा अगर मैं प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट और player of the match in the final की बात करूँ तो सैम करन जो इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं वो name the player of the match in the finals and also the player of the tournament. तो सैम करन का नाम आपको पता होना चाहिए, वो कौन सी टीम से बिलोंग करते हैं, राइट। उसके अलावा यहाँ पे अगर मैं कुछ रिकॉर्ड्स के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले तो most valuable team of the ICC men's T twenty international world cup 2022, ये 2022 का जो वर्ल्ड कप हुआ था उसके अंदर, अ, अलग-अलग खिलाड़ी ने अलग-अलग परफॉर्मेंस किए थे अलग-अलग कंट्री के, राइट। तो यहाँ पे उनमें से कुछ 12 खिलाड़ी को सिलेक्ट किया गया है और मोस्ट वैल्यूएबल टीम बनाई गई है अब the ICC men's T twenty world cup 2022 की, और उसमें हमारे दो इंडियन प्लेयर्स की, अ, भी शामिल किए गए हैं। कौन-कौन? विराट कोहली जिन्होंने पूरी टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं, और सूर्य कुमार यादव, ये दोनों खिलाड़ी को अनाउंस, अ, ये वैल्यूएबल टीम के अंदर शामिल किया गया है। उसके अलावा ट्वेल्थ नंबर पे हार्दिक पांड्या को भी शामिल किया गया ट्वेल्थ नंबर पे, बराबर ना। तो वो भी आपको ध्यान में रखना है। और कुछ रिकॉर्ड्स के बारे में बात करें तो Surya Kumar Yadav become the first Indian player to score a 1000 T twenty international runs in the calendar year. एक, एक कैलेंडर ईयर के अंदर 1000 से ज़्यादा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन्स बनाने वाले सूर्य कुमार यादव पहले इंडियन बने और दूसरे वर्ल्ड वाइड, अ, प्लेयर बने। पहले प्लेयर कौन थे? मोहम्मद रिजवान, जिन्होंने 2021 के अंदर ये रिकॉर्ड, अ, किया था कि उन्होंने एक साल के अंदर 1326 रन मारे थे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के अंदर, बराबर ना। उसके अलावा Virat Kohli become the first player to top batting charts in the two T twenty international world cups. Virat Kohli ने ये 2022 के जो वर्ल्ड कप है बराबर उसके अंदर सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं। वो उन्होंने पहले 2014 के अंदर भी T twenty international world cup के अंदर सबसे ज़्यादा रन बनाए थे। तो एक खिलाड़ी की जिनने दो वर्ल्ड कप के अंदर सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन पहले बने हैं? विराट कोहली, बराबर ना। तो वो भी आपको याद ध्यान में रखना है।
उसके अलावा Virat Kohli become the first batter to score the four thousand run in the T twenty international. T twenty international के अंदर चार हज़ार रन बनाने वाले सबसे पहले खिलाड़ी ग्लोबल लेवल पे कौन बने? विराट कोहली, बराबर ना। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात चल रही है, बराबर ना। ओके ओके। और ये सिकंदर राजा जो कहाँ से बिलोंग करते हैं? जिम्बाब्वे। वो एक पहले खिलाड़ी बने जिन्होंने 500 प्लस रन बनाए हैं और 25 प्लस विकेट्स ली है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के अंदर एक ही सिंगल कैलेंडर ईयर के अंदर, बराबर ना। मतलब ऑलराउंडर परफॉर्मेंस किया है। तो सिकंदर राजा कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? जिम्बाब्वे से, बराबर ना। ओके, आपके आपको इतने रिकॉर्ड्स याद रखने हैं ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर से, बराबर ना। ओके, चलो अगर मैं आईसीसी की बात करूँ तो आईसीसी के चेयरपर्सन कौन है? Greg Barclay. Chief executive Geoff Allardice. Headquarter कहाँ पे है? दुबई यूएई के अंदर। 1909 के अंदर उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, बराबर ना। ओके ओके हमारे नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली धर्मेंद्र प्रधान एंड पीयूष गोयल उन्होंने को चेयर किया है first virtual global skill summit to facilitate the overseas mobility. अभी इस न्यूज़ के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले तो ये वर्चुअल ग्लोबल स्किल समिट की बात करूँ, ये first virtual global skill summit थी जिसको किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? Ministry of external affairs, ministry of commerce and industry, ministry of education and ministry of skill development and entrepreneurship. ये चार मिनिस्ट्री के द्वारा ये ग्लोबल स्किल समिट ऑर्गेनाइज किया गया था। इसको चेयर किसके द्वारा किया गया? तो धर्मेंद्र प्रधान और पीयूष गोयल के द्वारा। Dharmendra Pradhan minister of education और Piyush Goyal ministry of commerce and industry, इनके द्वारा उनको चेयर किया गया, बराबर ना। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है। ये वर्चुअल ग्लोबल स्किल समिट वो ऑर्गेनाइज क्यों किया जाता है? To facilitate the overseas mobility of the skill workforce. अभी ये क्या है उसके बारे में समझते हैं। तो यहाँ पे टोटल 10 डिफरेंट कंट्रीज के जो एम्बेसडर्स हैं, जो ये 10 डिफरेंट कंट्री के अंदर इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, ये एक ग्लोबल स्किल समिट के अंदर उन्होंने पार्टिसिपेशन किया। कौन सी 10 कंट्री? तो क्या Australia, France, Germany, Japan, Malaysia, Mauritius, Singapore, Tanzania, UAE, UK, right. तो ये 10 कंट्रीज़ के जो डेलीगेशन है जो, जो इंडिया को वहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं, बराबर, मतलब आप बोल सकते हैं एम्बेसडर्स, बराबर ना, उन्होंने ये ग्लोबल स्किल समिट के अंदर पार्टिसिपेट किया। अभी ये पार्टिसिपेट क्यों किया ग्लोबल स्किल समिट के अंदर? क्योंकि यहाँ पे इस मीटिंग के दौरान जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं, जो ये कंट्रीज़ के अंदर जाके जॉब करना चाहते हैं, इंडियन स्टूडेंट्स पढ़े हैं वो इंडिया के अंदर, या, या तो ग्रेजुएशन लेवल या तो फिर पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल, बराबर ना, लेकिन वो वहाँ पे जाके क्या करना चाहते हैं? जॉब करना चाहते हैं, राइट। तो और ये कौन सी कंट्री, तो ये जो 10 कंट्री है यहाँ पे, आ, उनके बारे में बात कर रहा हूँ, राइट। कि इंडियन स्टूडेंट्स ये 10 कंट्री के अंदर फॉर एग्जांपल पढ़ के जॉब करने के लिए जाना चाहते हैं। तो अभी तक क्या सिनेरियो है कि हमारी ये जो डिग्री है ना वो वहाँ पे नहीं चलती है, तो आपको फिर दूसरी बार वहाँ से, वहाँ पे वो सेम डिग्री नहीं पड़ती है और फिर वहाँ पे जॉब करना पड़ता है। मतलब हमारे जो तीन चार साल है वो वहाँ पे वेस्ट हो जाता है। तो इसके लिए यहाँ पे इस समिट के दौरान नेगोशिएशंस की बात चल रही है कि भाई ये जो ड्यूअल डिग्री है, राइट, वो उसके अंदर कुछ नेगोशिएशन हो, हो सके कि मतलब हमारी जो डिग्री है वो कुछ हद तक वहाँ पे, अ, का, उसको काउंट किया जाए, बराबर है। जो इंडिया की डिग्री है वो अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर उसको काउंट किया जाए, पर्टिकुलरली दस कंट्रीज़ के अंदर जहाँ पे भारतीय स्टूडेंट्स जॉब करना चाहते हैं, बराबर ना। इसके लिए यहाँ पे ये ग्लोबल स्किल समिट के अंदर ये दस कंट्रीज़ के अंदर जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स है उनको पार्टिसिपेट किया गया है, बराबर ना, राइट। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा ग्लोबल स्किल समिट का, अ, का चेयर, चेयरपर्सन कौन है, तो धर्मेंद्र प्रधान जो मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन और मिनिस्टर ऑफ, अ, कॉमर्स इंडस्ट्री कौन है, पीयूष गोयल, राइट। दस कंट्रीज कौन कौन सी वो आपको पता होना चाहिए, राइट, ओके। और किसके द्वारा ये स्किल समिट ऑर्गेनाइज की जाती है, तो चार मिनिस्ट्री के द्वारा, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। ओके, जैसे मैंने आपको बताया कि वर्चुअल ग्लोबल स्किल समिट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, is interested with the skill harmonization, बराबर ना, and benchmarking of the qualifications, quality standardization, capacity building and knowledge exchange to promote the global mobility, employability and readiness for the youth to join the global workforce, right. और ये कैसे अचीव किया जाएगा, तो by creating the world class training infrastructure in the destination country, कि जो कंट्री के अंदर स्टूडेंट्स पढ़ना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, वहाँ पे उनको ट्रेनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा मिले, वहाँ की जो, अ, वहाँ पे जो स्किल रिक्वायरमेंट है उस स्किल के ऊपर उनको ट्रेनिंग दिया जाए, right. Propelling the international mobility and strengthening the ties with the foreign countries in specific areas to boost the job opportunities for the youth, right. इसके लिए ग्लोबल स्किल समिट ऑर्गेनाइज किया जाता है, बराबर ना। In addition, the negotiation upon the dual degree and joint degree programs will facilitate the opening of the new opportunities for the Indian youth to work abroad, बराबर ना। तो मैंने जैसे आपको बात किया ड्यूअल डिग्री के ऊपर यहाँ पे नेगोशिएशंस की बात की गई है, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर। ओके, ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली युद्ध अभ्यास एक एक्सरसाइज हुई है, कौन से एडिशन की, एटीन्थ एडिशन की। तो एटीन्थ एडिशन की एक एक्सरसाइज हुई किसके बीच में, इंडिया और यूएस के बीच में, एक जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, बराबर ना। और वो कहाँ पे हुई, उत्तराखंड के अंदर। तो टाइटल के अंदर ही पूरी न्यूज़ है एक्चुअली कि अभी recently eighteen edition of the India और यूएस के बीच में जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई उसका नाम क्या है, युद्ध अभ्यास। कहाँ पे हुई, उत्तराखंड के अंदर, बराबर ना, राइट।
तो इस न्यूज़ के अंदर फ्रेंड्स आपको इतना ही याद रखना है कि भाई युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज किसके बीच में होती है, इंडिया और यूएस के बीच में होती है। कौन सा एडिशन है, एटीन्थ एडिशन है, बराबर ना। और ये मिलिट्री की एक्सरसाइज है, बराबर ना। ओके, लास्ट लेक्चर में हमने, अ, मलाबार एक्सरसाइज के बारे में पढ़ा था। मलाबार एक्सरसाइज कौन सी कंट्रीज़ के बीच में होती है, तो मलाबार एक्सरसाइज होती है इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, बराबर ना। तो ये क्वाड कंट्रीज़ है, उनके बीच में मलाबार एक्सरसाइज होती है। और मलाबार एक्सरसाइज कौन सी एक्सरसाइज थी, नेवी की एक्सरसाइज थी, और ये मिलिट्री की एक्सरसाइज है। ओके फ्रेंड्स, बराबर ना। चलो ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि India climbs to the eighth spot in the climate change performance index 2023, right. तो इस इंडेक्स के बारे में बात करते हैं। तो कहते हैं क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 release which was publish by the three environmental non governmental organisations, Germanwatch, New Climate Institute and the Climate Action Network International. तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स कौन लॉन्च करता है, तो तीन संस्था, एक तो Germanwatch, New Climate Institute and the Climate Action Network International, बराबर ना। तो आज ये तीन संस्था के द्वारा ये climate change performance index launch किया जाता है हर साल, और ये 2023 का एडिशन है, बराबर ना। तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स वो अलग-अलग कंट्री वो क्लाइमेट चेंज को किस तरीके से इम्पोर्टेंस दे रही है, किस तरीके का उनकी पॉलिसीज़ है, उसके बारे में यहाँ पे उसका इवोल्यूशन किया जाता है और उसको रैंक दिया जाता है, बराबर ना, राइट। तो अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया का पोजीशन क्या है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के अंदर, तो इंडिया इस बार एट्थ पोजीशन पे आई है आउट ऑफ 63 कंट्रीज, बराबर ना। लास्ट ईयर इंडिया का रैंक टेंथ था और इस बार वो एट्थ पोजीशन पे आई है, बराबर ना। तो इस इंडेक्स के बारे में बात करते हैं। इन तो इस इंडेक्स के अंदर अलग-अलग कंट्रीज़ को चार मेन डोमेन्स के अंदर उसका असेसमेंट किया जाता है कि भाई कंट्री के द्वारा ग्लोबल जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है उसके ऊपर, अ, कैसा काम किया जा रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर कैसा काम किया जा रहा है, एनर्जी यूज़ के ऊपर कैसा काम किया जा रहा है, और कंट्रीज़ की क्लाइमेट पॉलिसी कैसी है। यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस एमिशन को 40% वेटेज दिया गया है, बाकी तीन कैटेगरी को 20-20% वेटेज दिया गया है। मतलब जो country green house gas emission के अंदर अच्छा काम करेगा उसको ओवरऑल रैंकिंग के अंदर, अ, बराबर ना सरप्लस मिलेगा, बराबर ना बढ़ोतरी मिलेगी, सिंपल, बराबर ना, राइट। ओके ओके, तो आप इस टेबल के अंदर देख सकते हो कि ये क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के अंदर सबसे टॉप पे कौन है, डेनमार्क। लेकिन उसका रैंक देखो फोर्थ है, मतलब 1, 2 और 3 नंबर के पोजीशंस के ऊपर अभी कोई भी कंट्री नहीं है। मतलब कोई भी कंट्री ने ये चार डोमेन के अंदर अच्छा काम नहीं किया कि वो फर्स्ट नंबर पे आ सके। तो चौथे नंबर पे डेनमार्क है, पाँचवें नंबर पे स्वीडन, छठे नंबर पे चिली, सेवन नंबर पे मोरक्को और एट नंबर पे कौन है, इंडिया, और सबसे लास्ट सिक्सटी थर्ड नंबर पे कौन है, ईरान, बराबर ना, ईरान। तो वैसे हम अगर देखा जाए तो सिक्सटी थर्ड नंबर पे ईरान है, लेकिन अगर टोटल ओवरऑल कंट्रीज़ की इतनी, अ, यहाँ पे उनका सर्वे किया गया है, सिक्सटी कंट्रीज़ का सर्वे किया गया है। ओके फ्रेंड्स, ओके, अगर मैं इंडिया के इंडिविजुअल जो चार कैटेगरी के अंदर, अ, सभी कंट्रीज़ का इवोल्यूशन किया जाता है, उस चारों कैटेगरी के अंदर इंडिया के रैंक के बारे में बात करूँ तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन के अंदर इंडिया का रैंक कौन सा है, नाइन्थ। रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर कितना है, ट्वेंटी फोर्थ। एनर्जी यूज़ के अंदर कितना है, नाइन्थ। और क्लाइमेट पॉलिसी के अंदर कितना है, एट्थ, राइट। तो ओवरऑल रैंकिंग इंडिया का कितना है, एट्थ है, बराबर ना। ओके, अगर मैं वर्स्ट परफॉर्मेंस की बात करूँ तो वर्स्ट परफॉर्मेंस कौन बना है, ईरान, सऊदी अरेबिया एंड कजाकिस्तान, बराबर ना। तो आइए आपको ध्यान में रखना है। ओके, और ये क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स वो इंडिया के बारे में क्या कह रहा है कि it is on the track, मतलब India is on the track to meets 2030 emission target. India ने जो 2030 का जो एमिशन टारगेट रखा है, बराबर ना, वो उसको अचीव कर लेगा, ऐसा ये रिपोर्ट बोल रहा है, बराबर ना। हालाँकि वो रिपोर्ट ऐसा भी बोल रहा है कि रिन्यूएबल एनर्जी का जो टारगेट रखा है 2030 तक का इंडिया ने, वो अचीव नहीं कर पाएगा, बराबर ना। उसके अलावा इंडिया का अगर मैं नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन की बात करूँ, मतलब इंडिया के गोल के बारे में बात करूँ, तो इंडिया का गोल क्या है कि 2070 तक नेट जीरो एमिशन करना। कब तक, 2070 तक। तो वो भी आपको पता होना चाहिए, बराबर ना। और ये क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स ये तीन संस्था के द्वारा कब से लॉन्च किया जाता है, 2005 से, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा फ्रेंड्स। हमारे नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली मिशन प्रारंभ लॉन्च किया गया है, मिशन प्रारंभ। और इस मिशन के अंदर इंडिया का पहला private rocket Vikram S launch किया गया, किसके द्वारा, इसरो के द्वारा। इसके बारे में बात करते हैं कि इसरो ने भी लॉन्च किया है इंडिया का first privately built rocket Vikram S, right. Vikram S एक रॉकेट है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया, इसरो, इसरो के द्वारा। और ये विक्रम एस जो first in the Vikram series is name after the Vikram Sarabhai, जो जिनको क्या बोला जाता है, pioneer of the Indian space programme, जो इसरो के फाउंडर भी हैं। तो विक्रम साराभाई के नाम के ऊपर ये रॉकेट का नाम रखा गया विक्रम एस, जो विक्रम सीरीज का फर्स्ट रॉकेट है और एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा बनाया गया है और उसको लॉन्च किसके द्वारा किया गया है, इसरो के द्वारा। It is being develop under the mission Prarambh, mission Prarambh, बराबर ना। अभी ये किसके द्वारा डेवलप किया गया उसके बारे में बात करते हैं। तो क्या स्काईरूट एरोस्पेस एक startup based in the Hyderabad develop the Vikram S rocket and the Prarambh mission with the assistance from the ISRO and Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. देखो ये इन स्पेस संस्था है ना, वो इसरो के अंडर में ही काम करती है, लेकिन उसका काम क्या है कि जो प्राइवेट कंपनीज के द्वारा जो सैटेलाइट्स रॉकेट्स जो बनाए जाते हैं उसको ऑथोराइज करना, उसको स्पेस में भेजने के लिए ऑथोराइज कौन करता है, इन स्पेस, बराबर ना। तो मिशन प्रारंभ किसका है, स्काईरूट एरोस्पेस का है, लेकिन इसने मिशन प्रारंभ को जो कंप्लीट किया है उसके लिए असिस्टेंस किसका लिया है, इसरो का और इन स्पेस का, बराबर ना। ओके, ये मिशन का एम क्या है? To launch the Vikram S, a single stage solid fuel rocket into the space and the mission was approve by the in space. मैंने बात किया ना कि हर एक, अ, प्राइवेट बिल्ड जो चीज़ है जो स्पेस में भेजी जाने वाली है उसको कौन अप्रूव करता है? इन स्पेस, बराबर ना। Okay, after the central government open the space sector to private operators in 2020, Skyroot Aerospace become the first privately held company in the India, बराबर ना। अगर मैं विक्रम एस रॉकेट और प्रारंभ मिशन के बारे में बात करूं तो Vikram S is one of the world's first all composite rocket with a three D printed solid thrusters, right. According to Skyroot Aerospace, the Vikram S is the quickest and most affordable voyage to the space, बराबर ना। It has body mass of 545 kg, length of the 6 meters and diameter of the 0.375 meters. आपको इतने स्पेसिफिकेशंस याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक बार जस्ट पढ़ लेना है, बराबर ना। और ये विक्रम एस रॉकेट के माध्यम से 3 सैटेलाइट्स भेजने वाले हैं, 3 पेलोड्स। कौन-कौन सी कंपनी के? तो स्पेस किड्स जो तमिलनाडु बेस्ड, अ, स्टार्टअप है, फिर एन स्पेस टेक जो आंध्र प्रदेश बेस्ड स्टार्टअप है, और अर्मीनिया, अ, कंट्री का एक, अ, प्राइवेट कंपनी है बेजमुक स्पेस रिसर्च लैब, बराबर ना, उसका भी एक सैटेलाइट ये, अ, विक्रम एस रॉकेट के माध्यम से भेजने वाले हैं, बराबर ना। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 3 पेलोड्स, अ, भेजा है विक्रम एस के माध्यम से, उसमें से कौन सी फॉरेन कंट्री का एक पेलोड है? अर्मेनिया का, बराबर ना। Okay, okay. Vikram S will be powered by the India's first carbon fibre build solid fuel engine. Solid fuel engine से ये पावर्ड है विक्रम एस, बराबर ना। और ये विक्रम एस है वो सिंगल स्टेज रॉकेट है, उसका अपडेटेड वर्जन है विक्रम 1 रॉकेट जो मल्टी स्टेज रॉकेट है, बराबर। विक्रम 1, विक्रम 2, विक्रम 3, 3 वेरिएंट आने वाला है विक्रम सीरीज के अंदर जो मल्टी स्टेज रॉकेट्स है, बराबर ना। ओके, अगर मैं स्काईरूट एरोस्पेस की बात करूँ तो उसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 2018 के अंदर, और इसरो के साइंटिस्ट पवन कुमार चंदन और नाग भारत डाक, बराबर, उनके द्वारा ये, अ, एस्टेब्लिश किया गया था स्काईरूट एरोस्पेस को, बराबर ना। और वो इंडिया का सबसे बड़ा प्राइवेटली फंडेड स्पेस स्टार्टअप है, जिसमें इनिशियल स्टार्टअप, अ, इन्वेस्टमेंट कितना किया गया? 526 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, राइट। अगर मैं इसरो के बारे में बात करूँ तो इसरो के चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथ। हेडक्वार्टर कहाँ पे? बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर। और कब एस्टेब्लिश हुआ था? 1969 के अंदर, बराबर ना। ओके, ओके, तो ओके, ओके फ्रेंड्स, तो आज की सभी न्यूज़ के अंदर आपको अच्छे समझ में आया होगा। Thank you friends, bye.